नमस्कार दोस्तों, मैं Kamlesh Shakya paper hacker YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम देखने वाले हैं psychology में है जो fourth question BA 1st year 1st semester में। तो देखेंगे क्या है क्वेश्चन, आइए देखते हैं। क्वेश्चन है, मनोविज्ञान के अध्ययन की प्रयोगात्मक विधि का वर्णन कीजिए तथा इसके गुण दोष भी बताइए। क्या करना है? मनोविज्ञान के अध्ययन की प्रयोगात्मक विधि का वर्णन करना है और इसके गुण दोष को बताना है। यह इसी क्वेश्चन को इस तरीके से पूछ सकता है, अगले मतलब घुमा के पूछेगा तो इस तरीके से पूछ लेगा। मनोविज्ञान के अध्ययन की प्रमुख विधियां कौन-कौन सी हैं, किसी एक विधि का सविस्तार वर्णन कीजिए। क्या करना है? मनोविज्ञान की विधि कौन-कौन सी है और हमको किसी एक विधि के बारे में जानना है। ठीक है, आंसर एक ही है। तो चलिए देखते हैं मनोविज्ञान की अध्ययन की विधियां। मनोविज्ञान के अध्ययन की विधियां कौन-कौन सी हैं? मनोविज्ञान की प्रमुख अध्ययन की विधियां निम्नलिखित हैं। कौन-कौन सी हैं? निरीक्षण विधि, अगला है प्रयोगात्मक विधि, साक्षात्कार विधि, क्षेत्र अध्ययन विधि और प्रश्नावली विधि। तो कौन-कौन सी विधियां हैं? निरीक्षण विधि, प्रयोगात्मक विधि, साक्षात्कार विधि, प्रश्नावली विधि और क्षेत्र अध्ययन विधि। अब हमको जानना किसके बारे में? जानना है मनोविज्ञान की प्रयोगात्मक विधि के बारे में। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एक ही विधि के बारे में पूछा गया आपसे। ठीक है, अगर पेपर में भी पूछेगा तो एक ही विधि के बारे में पूछेगा आपसे। तो क्या है मनोविज्ञान की प्रयोगात्मक विधि, आइए इस बारे में जानते हैं। मनोविज्ञान में प्रयोगात्मक विधि का उपयोग प्राकृतिक विज्ञानों से लेकर किया गया है। क्या है मनोविज्ञान में जो प्रयोगात्मक विधि का उपयोग है प्राकृतिक विज्ञानों से लेकर किया गया है। यह पूर्ण रूप से वैज्ञानिक विधि है। यह पूर्ण रूप से क्या है? वैज्ञानिक विधि है। ठीक है, इस विधि के द्वारा कार्य कारण संबंध का अध्ययन वैज्ञानिक ढंग से किया जाता है। क्या है? इस विधि के द्वारा कार्य कारण संबंध का अध्ययन, एक बॉन्ड का अध्ययन वैज्ञानिक विधि से किया जाता है। ठीक है, मनोविज्ञान में इस विधि का उपयोग अन्य समाज विज्ञानों की तुलना में अधिक किया जाता है। यानी क्या है कि जो अन्य विधियां हैं जैसे प्रश्नावली विधि है, क्षेत्र अध्ययन विधि है, साक्षात्कार विधि है, इन सबसे ज्यादा इस विधि का प्रयोग किया जाता है। कौन सी विधि का? प्रयोगात्मक विधि, क्योंकि प्रयोग से ही सिद्ध होता है। ठीक है, इस विधि का मुख्य उद्देश्य पूर्ण निर्धारित परिस्थितियों में व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन करना है। क्या है? व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन करना है इस विधि के अंदर। इस विधि से क्या है? व्यक्ति के व्यवहार के बारे में जाना जाता है, ठीक है। इस विधि को नियंत्रित निरीक्षण विधि के नाम से भी जाना जाता है। अगर आपसे कहीं मतलब पूछ ले कि नियंत्रित निरीक्षण विधि जो कौन सी है, वो कौन सी है? प्रयोगात्मक विधि है। इसका दूसरा नाम ये प्रयोगात्मक विधि है, ठीक है। या प्रयोगात्मक विधि का दूसरा नाम कौन सा है? निरीक्षण विधि, ठीक है। नियंत्रित समूह, कंट्रोलर ग्रुप, ठीक है। और दूसरा है प्रयोगात्मक समूह, एक्सपेरिमेंटल ग्रुप, ठीक है। प्रयोगात्मक समूह से प्राप्त निष्कर्षों की तुलना नियंत्रित समूह के निष्कर्षों से की जाती है। क्या है? प्रयोगात्मक समूह से प्राप्त निष्कर्षों की तुलना नियंत्रित समूह के निष्कर्षों से की जाती है, ठीक है। नियंत्रित समूह के निष्कर्षों से की जाती है। ग्रीनवुड ने प्रयोगात्मक विधि की एक परिभाषा निम्न प्रकार से दी। ग्रीनवुड एक मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने क्या है कि प्रयोगात्मक विधि की एक परिभाषा दी है। आइए देखते हैं कौन सी परिभाषा है, इन्होंने क्या बोला है इस बारे में। तो आइए देखते हैं क्या परिभाषा दी है, क्या कहा है किन्ने, ग्रीनवुड ने क्या कहा है, ठीक है। तो ग्रीनवुड ने कहा है प्रयोग उपकल्पना का प्रमाण होता है। प्रयोग क्या है? उपकल्पना, जो हम कल्पना करते हैं उसका क्या है? प्रमाण होता है, ठीक है। जिसके द्वारा दो तथ्यों के मध्य कार्य कारण संबंध ज्ञात करने के लिए, यानी दो तथ्यों, दो बातों के मतलब दो एक बातों के मध्य का संबंध जानना पड़ता है, इस किसके माध्यम से? उपकल्पना के माध्यम से, ठीक है। ऐसी विपरीत परिस्थितियों का अध्ययन किया जाता है जिनमें एक को छोड़कर सभी कारक नियंत्रित रहते हैं, यानी एक को छोड़कर सभी कारक जो है क्या है? नियंत्रित रहते हैं। और वह कारक या तो अनुमानित कारक होता है या अनु अनुमानित कारक होता है, ठीक है।
क्या होता है? वह कारक या तो अनुमानित कारक होता है या अनुमानित प्रभाव होता है, ठीक है। इस बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है। अब देखेंगे हम प्रयोगात्मक विधि क्या है, ठीक है। प्रयोगात्मक विधि की विशेषताएं, विशेषताओं के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो प्रयोगात्मक विधि की प्रमुख विशेषताएं निम्न प्रकार हैं, यानी क्या है, बहुत सारी विशेषताएं हैं, तो एक एक करके जानेंगे क्या विशेषताएं इसकी। अन्य विधियों की तुलना में यह विधि वैज्ञानिक विधि है। अन्य विधियों की तुलना में क्या है, यह विधि जो है वैज्ञानिक विधि है, ठीक है। इस विधि के द्वारा प्राप्त निष्कर्षों का पुनः परीक्षण संभव है। इस विधि के द्वारा क्या है, जो इस विधि के द्वारा क्या है, निष्कर्ष निकलता है उसका पुनः परीक्षण किया जा सकता है, ठीक है। अतः निष्कर्ष अधिक विश्वसनीय व प्रमाणित होता है। क्या है इस जो, और उसके बाद जो निष्कर्ष निकलता है वो क्या है, विश्वास पर बहुत विश्वास किया जा सकता है और क्या है, प्रमाण, एक प्रमाणित होता है, ठीक है, ठोस होता है, ठीक है। यह विधि अन्य विधियों की तुलना में अधिक शुद्ध एवं संक्षिप्त है, यानी क्या है, शुद्ध है, ठीक है, और संक्षिप्त यानी छोटी है, ठीक है, यानी कम शब्दों में इसको समझा जा सकता, कम शब्दों में इसको प्रैक्टिकल किया जा सकता है, ठीक है। उपकल्पना के परीक्षण के लिए यह विधि सर्वश्रेष्ठ है। उपकल्पना के परीक्षण के लिए यह विधि क्या है, सर्वश्रेष्ठ है, ठीक है। कार्य कारण का अध्ययन इस विधि के द्वारा जितनी शुद्धता के साथ किया जा सकता है उतना अन्य किसी विधि के से संभव नहीं है, ठीक है। यानी कार्य कारण अध्ययन इस विधि के द्वारा जितनी शुद्धता से किया, यानी इस विधि से जितनी शुद्धता से किया जा सकता है उतनी जो अन्य चार विधियां, पांच विधियां हैं उनके आधार पर नहीं किया जा सकता या उनसे नहीं किया जा सकता है, ठीक है। अब क्या है, देखेंगे प्रयोगात्मक विधि के पद। पद क्या है प्रयोगात्मक विधि के? प्रयोगात्मक विधि के निम्नलिखित पद हैं, ठीक है। अब देखें कौन कौन से। पहला समस्या, ठीक है, पहला है समस्या। प्रत्येक प्रयोग के लिए समस्या का होना आवश्यक है, यानी जब तक तुम्हारे रास्ते में कोई अवरोध उत्पन्न नहीं होगा तब तक तुम आगे जाने का सोचोगे नहीं, मतलब आगे कोई प्रैक्टिकल निष्कर्ष निकल नहीं निकलेगा जब तक कोई अवरोध नहीं आएगा, ठीक है। यानी समस्या का होना जरूरी है, जब तक समस्या नहीं आएगी तब तक उसका हल कैसे आएगा किसी चीज़ का, ठीक है। किसी समस्या के उत्पन्न होने का प्रमुख कारण किसी घटना संबंधी, यानी कोई समस्या जब उत्पन्न होती है तो कोई घटना से चरों के मध्य कार्य कारण संबंध का अज्ञात रहना है। यानी जब कोई समस्या उत्पन्न होती है तो कोई घटना होती है, कोई चरों के मध्य जो संबंध है वो अज्ञात होता है, जिसको हम जानते नहीं है, ठीक है, तो उससे क्या समस्या उत्पन्न होती है। इस अज्ञात संबंध को निश्चित शब्दों में व्यक्त करने को ही समस्या कहा जाता है। यानी कि अब क्या है, इस अज्ञात संबंध को, यानी जो संबंध है अज्ञात है, उसके बारे में हमें कोई जानकारी नहीं है, उसको हम निश्चित निश्चित रूप से जानेंगे तो क्या है, समस्या का समाधान है। ठीक है, निश्चित करना क्या है, समस्या का समाधान है। ठीक है, अगला है उपकल्पना का निर्माण, यानी उपकल्पना का निर्माण कैसे होता है। उपकल्पना समस्या के लिए एक प्रस्तावित उत्तर है, यानी उपकल्पना क्या है, समस्या के लिए एक प्रस्तावित उत्तर है। उपकल्पना के निर्माण से प्रयोग की समस्या ही सुनिश्चित नहीं होती। क्या है, उपकल्पना के निर्माण से ही प्रयोग की समस्या ही सुनिश्चित नहीं होती, वरन उपकल्पना प्रयोगात्मक कर्ता का मार्गदर्शन भी करती है। यानी क्या है, जो प्रयोग करता है, जो कोई प्रैक्टिकल करता है, उसका मार्गदर्शन भी करती है। क्या, कौन करता है, उपकल्पना करती है। ठीक है, प्रत्येक प्रयोग के लिए उपकल्पना का निर्माण करना आवश्यक है। यानी जब हम कोई प्रयोग करते हैं उससे पहले उपकल्पना होनी चाहिए हमारे अंदर, ठीक है, तभी हम प्रयोग कर पाएंगे। ठीक है, अगला है चर। अब देखिए चर क्या है। प्रयोग में चरों को भी पहचाना जाता है। प्रयोग से क्या है, चरों को भी पहचाना जाता है। चर दो प्रकार के होते हैं। चर कित, कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, स्वतंत्र चर यानी स्वतंत्र चर और आश्रित चर। यानी एक जो होते हैं स्वतंत्र होते हैं, वो किसी पर आश्रित नहीं होते, और एक होते हैं आश्रित चर जो एक दूसरे पर आश्रित होते हैं। ठीक है, स्वतंत्र चर वह चर होता है जिसमें प्रयोगकर्ता किसी निरीक्षण घटना से संबंधित करने के लिए घटा घटाता बढ़ाता है। ठीक है, स्वतंत्र क्या होता है, जिसमें प्रयोगकर्ता होता है किसी निरीक्षण को घटना से संबंधित करने के लिए घटाता बढ़ाता है, उसको घटाता बढ़ाता है। आश्रित चर से तात्पर्य स्वतंत्र चर के प्रयोग से पड़ने वाले प्रभाव से होता है। यानी आश्रित क्या है, ये स्वतंत्र चर का इस पर प्रयोग, प्रयोग अभाव पड़ेगा, इस पर वो पड़ेगा, ठीक है, तभी ये क्या कार्य करेगा, इस पर प्रभाव पड़ेगा तभी ये कार्य करेगा, तो यह क्या आश्रित चर हो जाता है। ठीक है, अगला है उपकरण तथा सामग्री। अब देखते हैं उपकरण तथा सामग्री क्या है, ठीक है। प्रयोग में प्रयुक्त होने वाले उपकरणों तथा सामग्री का संक्षिप्त विवरण भी प्रस्तुत करना आवश्यक होता है। क्या है? प्रयोग में प्रयुक्त होने वाले उपकरण, ठीक है, जो भी सामग्री है उनका एक संक्षिप्त वर्णन कम शब्दों में उनका जो भी उदाहरण दिया जाता है, ठीक है, उनके बारे में बताया जाता है कम शब्दों में, ठीक है। अगला है नियंत्रण। अब वह नियंत्रण, ठीक है, प्रयोगकर्ता स्वतंत्र चर के अलावा अन्य सभी कारकों को नियंत्रित करता है। यानी क्या है, प्रयोगकर्ता क्या है, एक स्वतंत्र चर को ही नियंत्रित नहीं कर पाता, बाकी अन्य चर सभी चरों को, कारकों को नियंत्रित करता है, ठीक है। इसके लिए विभिन्न प्रकार की विधियों का वर्णन किया, यानी विभिन्न प्रकार की विधियों का प्रयोग किया जाता है। क्या किया जाता है? इसके लिए विभिन्न प्रकार की विधियों का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अब वो विधियां कौन कौन सी हैं, ठीक है। नंबर सिक्स है निर्देशन तथा विधि। प्रयोगकर्ता प्रायोज्य के प्रयोग के संबंध में निर्देश देता है, यानी प्रयोग करता है प्रायोज्य के संबंध में क्या है, प्रयोग के संबंध में निर्देश देता है तथा पूर्व निश्चित योजना और अभिकल्प के अनुसार आंकड़ों का संकलन करता है। यानी एक निश्चित योजना है पहले से बनी हुई, उसके अनुसार आंकड़ों का क्या संकलन करता है, ठीक है। अगला है परिणाम। परिणाम क्या निकलता है, ठीक है। संकलित आंकड़ों का वर्गीकरण करके सारणीयन करते हैं, यानी कि जो आंकड़े निकलते हैं उनको एक सारणी में रखते हैं, ठीक है। तथा सांख्यिकी विधियों द्वारा परिणामों का विश्लेषण करते हैं, यानी सांख्यिकी विधियों द्वारा परिणामों का क्या करते हैं, विश्लेषण करते हैं इसका, ठीक है। व्याख्या तथा सामान्यीकरण। सर्वाधिक प्राप्त परिणामों के आधार पर उन कल्पनाओं की जांच की जाती है, यानी सर्वाधिक सर्वप्रथम क्या है, सर्वप्रथम प्राप्त परिणामों के आधार पर उपकल्पनाओं की जांच की जाती है, ठीक है। प्रयोग के आधार पर, परिणामों के आधार पर क्या किया जाता है, उपकल्पनाओं की क्या की जाती है, जांच की जाती है तथा निष्कर्ष निकाले जाते हैं, परिणाम निकाला जाता है, ठीक है। अंत में यह देखते हैं कि प्रतिदर्श पर प्राप्त परिणाम जन सामान्य पर कहाँ तक लागू होता है, यानी क्या है, जो हमारा परिणाम निकला है वो जन सामान्य पर कहाँ तक लागू हो सकता है, ये देखा जाता है, ठीक है। अब हम जानेंगे प्रयोगात्मक विधि के गुण या गुण, ठीक है, इनको लाभ भी बोल सकते हैं, गुण लाभ एक ही बात है, ठीक है।
तो प्रयोगात्मक विधि एक वैज्ञानिक विधि है। प्रयोगात्मक विधि क्या है, मैं शुरू में ही बता चुका हूँ। प्रयोगात्मक विधि क्या है, वैज्ञानिक विधि है, ठीक है। इसके प्रमुख गुण अथवा लाभ निम्न प्रकार हैं। इसके प्रमुख गुण अथवा लाभ निम्न प्रकार हैं। अब कौन-कौन से गुण हैं आइए जानते हैं। पहला है वैज्ञानिक स्वरूप। मनोविज्ञान में इस विधि का सबसे अधिक उपयोग किया जाता है। यानी मनोविज्ञान में क्या है, इस विधि का सबसे अधिक उपयोग किया जाता है। किसका? वैज्ञानिक स्वरूप का, ठीक है, क्योंकि इस विधि के द्वारा प्राप्त परिणाम अन्य विधियों की तुलना में अधिक शुद्ध तथा वैज्ञानिक होते हैं। क्या है, अन्य विधियों की तुलना में क्या है, ये जो इस विधि के द्वारा परिणाम आता है वो क्या है, शुद्ध होते हैं, ठीक है। प्रयोगात्मक विधि में वैज्ञानिक पद्धति की सभी विशेषताएं जैसे निश्चयात्मक, वस्तुगतता, सत्यापनशीलता तथा पूर्वानुमान की क्षमता पाई जाती है। निश्चित, निश्चयात्मक मतलब निश्चित, वस्तुगतता, सत्यापनशीलता तथा पूर्व अनुमान की क्षमता पाई जाती है। किसमें पाई जाती है? वैज्ञानिक स्वरूप में पाई जाती है। अगला है वस्तुपरक स्वरूप, ठीक है। तो वस्तुपरक स्वरूप क्या है? प्रयोगात्मक विधि में अवैज्ञानिक विधियों का कोई स्थान न होने के कारण, यानी कि प्रयोगात्मक विधि है, इसमें अवैज्ञानिक मतलब है कि वैज्ञानिक ही होंगी विधि, ठीक है, अवैज्ञानिक नहीं होगी, ठीक है। स्थान न होने के कारण प्राप्त पद तथा उनके सांख्यिकी विश्लेषण पर आधारित परिणाम सर्वदा वस्तुपरक होते हैं, ठीक है। जो परिणाम आते हैं वो क्या होता है, हमेशा ही वस्तुपरक होते हैं, ठीक है। परिणामों की पुनरावृत्ति संभव। अब क्या है, परिणाम जो निकलता है उसकी पुनरावृत्ति संभव, ठीक है। प्रयोगात्मक विधि में कभी भी किसी प्रयोग को दोहराकर परिणामों की पुनरावृत्ति तथा उसका सत्यापन किया जाता है। यानी क्या है, कोई विधि है, ठीक है, उस विधि द्वारा कोई प्रयोग किया गया है, ठीक है, तो क्या है उसमें सत्यापन करने के लिए उसको दोहरा भी सकते हैं, दोहरा दोहरा के सत्यापन उसका किया जा सकता है, ठीक है। समय की बचत, इसमें क्या होता है, समय की बचत होती है। अब कैसे होती है? प्रयोगात्मक विधि में प्रयोगकर्ता को किन्हीं प्राकृतिक परिस्थितियों का इंतजार नहीं करना पड़ता है। यानी जो प्रयोगात्मक विधि में प्रयोगकर्ता होता है, यानी मनोवैज्ञानिक होते हैं प्राकृतिक परिस्थितियों का इंतजार नहीं करना होता, उनको क्या है, प्राकृतिक परिस्थितियों का इंतजार नहीं करना होता है। इस विधि में प्रयोगकर्ता अपनी प्रयोगशाला में आवश्यकता अनुसार नियंत्रित परिस्थितियों में कभी भी प्रयोग कर सकता है, यानी वो हमेशा फ्रीडम है, स्वतंत्र है, कभी भी प्रयोग कर सकता है, ठीक है, इस विधि के द्वारा। अतः समय की क्या है, बचत होती है। कोई निश्चित समय नहीं है कि हमें उस समय पे ही जाना है, उस समय पे ही प्रयोग करना है, कभी भी कर सकता है, तो क्या है, समय की बचत होती है, ठीक है। हमने क्या जाना, प्रयोगात्मक विधि के गुण जाने थे, ठीक है। अब हम क्या जानेंगे, प्रयोगात्मक विधि के दोष, ठीक है। तो दोष क्या क्या है, प्रयोगात्मक विधि एक श्रेष्ठ वैज्ञानिक विधि है, फिर भी इस विधि की अपनी कुछ सीमाएं हैं, यानी क्या है, वैज्ञानिक विधि तो है ही, लेकिन फिर भी इसकी क्या सीमाएं हैं, ठीक है, जिसके कारण एक विधि समस्त प्रकार के अनुसंधानों के लिए उपयुक्त नहीं मानी जा सकती, यानी कि जिनके कारण यह विधि समस्त प्रकार के अनुसंधानों के लिए उपयुक्त नहीं मानी जा सकती। इस विधि के दोष निम्नलिखित हैं, ठीक है। दोष क्या है इस विधि के, निम्न प्रकार से हैं। आइए देखते हैं दोष क्या है, ठीक है। यह विधि अनावश्यक रूप से जटिल, विस्तृत एवं खर्चीली है, यानी यह विधि क्या है, अनावश्यक रूप से जटिल, एक कठिन, यानी कठिन है, ठीक है, तथा विस्तृत एवं खर्चीली है, विस्तृत है और इसमें खर्चा बहुत होता है, खर्चीली है, ठीक है। इस, इस विधि से प्रयोग करते हैं ना, खर्चा बहुत आता है, इसलिए इस विधि को खर्चीली विधि भी कहा गया, ठीक है। इस विधि में मानव के व्यवहार का अध्ययन के कृत्रिम परिस्थितियों में किया जाता है, यानी कि क्या है, आपको सिर्फ इतना बताना है कि मानव विधि के व्यवहार का अध्ययन कृत्रिम परिस्थितियों में किया जा, जाता है, ठीक है, कठिन कठिन परिस्थितियों में भी किया जा सकता है, ठीक है, जिसके परिणामों में कृत्रिमता के दोष आ जाते हैं, जिसके परिणामों में क्या है, कृत्रिमता के दोष आ जाते हैं, ठीक है। सभी प्रकार के मनोवैज्ञानिक प्रयोग प्रयोगशाला में नहीं किए जा सकते, ठीक है। इसमें क्या है, सभी प्रकार के जो मनोवैज्ञानिक प्रयोग हैं वो प्रयोगशाला विधि में नहीं किए जा सकते हैं। कभी-कभी कुछ चरों को नियंत्रित करना संभव नहीं होता, कभी-कभी क्या है, कुछ चरों को नियंत्रित करना संभव ही नहीं होता है, ठीक है। फलस्वरूप परिणामों में शुद्धता नहीं आ पाती। यानी जब कोई उसमें नियंत्रित करना संभव नहीं होगा कभी कभी चरों में, ठीक है, तो परिणाम क्या है, उसमें क्या शुद्धता नहीं आ पाती, अशुद्धता हो जाती है, ठीक है, क्लियर नहीं आ पाते हैं, ठीक है। आपको सिर्फ इतना बताना है। ऐसी अनेक मानसिक प्रक्रियाएं हैं जिनका अध्ययन प्रयोगशाला में नहीं किया जा सकता। यानी ऐसी अनेक मानसिक प्रक्रियाएं हैं, मानसिक प्रक्रियाएं बहुत सारी हैं जिनका अध्ययन प्रयोगशाला में नहीं किया जा सकता है, ठीक है। प्रयोगशाला में कृत्रिम परिस्थितियों का निर्माण करना पड़ता है। प्रयोगशाला में क्या है, कृत्रिम जो परिस्थितियां आती हैं उनका निर्माण करना पड़ता है। इससे इन परिस्थितियों में प्राप्त निष्कर्ष विश्वसनीय और वैध नहीं हो पाते, ठीक है। जब यानी इन परिस्थितियों में कृत्रिमता का प्रयोग करना पड़ता है तो इसमें जो परिस्थितियों जब निष्कर्ष आते हैं उन पर हम क्या है विश्वास विश्वास नहीं कर सकते और ये जो परिणाम आते हैं वैध नहीं होते हैं, ठीक है, इनको हम लागू नहीं कर सकते हैं। सामान्यतः प्रयोग करते समय प्रायोज्य प्रयोगकर्ता को सहयोग प्रदान नहीं करता है। यानी कि सामान्यतः प्रयोग करते समय, ठीक है, प्रायोज्य जो होता है यानी प्रयोगकर्ता होता है उसको सहयोग प्रदान नहीं कर पाता है। कौन नहीं कर पाता है? प्रायोज्य, ठीक है। प्रायोज्य को जिस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए वह उस प्रकार का व्यवहार नहीं कर पाता। उसको जिस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए उस प्रकार का व्यवहार नहीं कर पाता है। अतः प्रयोगकर्ता को प्रायोज्य का सहयोग प्राप्त करने के लिए काफी कठिनाई का सामना करना पड़ता है, ठीक है। उसको जब उसको सहयोग प्राप्त करना होगा इसका प्रायोज्य का, तो बहुत कठिनाइयों का उसको सामना करना पड़ता है, ठीक है। अगला, कृत्रिम परिस्थितियों में प्रायोज्य स्वाभाविक व्यवहार नहीं दिखला पाता, ठीक है। उसका जो स्वाभाविक व्यवहार होता है वो नहीं उसमें दिखा पाता है, ठीक है। तो आपको बस ये क्वेश्चन अच्छे तरीके से पढ़ लेना है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम अगली क्लास में, ठीक है। और चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा जिससे आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आ सके, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद।